नमस्कार और आप देखरे हैं पलपल कवड़ी की पुने प्राइम टीम के कप्तान अमर्जीत सिंग फोजी ने किया शांदार खेल परदर्शन हार्याना की शान ने पूरे देश में हार्याना का नाम रोशन किया है लगातार पंच मैचों में विजैसरी हासिल करके इंडिया इंडेट नैशनल प्रीमियम कवड़ी लीग सेशन वन में फ्रैंचाइजी पुने प्राइट टीम ने लगातार पंच मैच जीती है तीसरे ओच पंच मैच में अमर्जीत सिंग को बेस्ट प्लियर मैन अफ दा मैच चुना गया है जिसके लिए उन्हें पच्छिस पच्छिस हजार के दो बार चेक दिये गए हैं पलपल कैथल से नवीन मलाउत्रा की विशेस रिप हैं आपको बता दे कि जाने माने कबड़ी खिलाडी अमर्जीत सिंग भारतिय सेना की टीम में कारियरत हैं और काभी समय से कबड़ी के खिलाडी हैं इस समय वे अपनी टीम के कबड़ी कप्तान भी हैं भारतिय सेना में कारिय रख, जवान एवं जाने माने कबड़ी खिलाडी भारतिय सेना में समाज सेवा और सेना के कारियों में बेहद रूची रखते हैं अमर्जित सिंग पोजी ने अपने गाउं गुहना में बच्चों को खेलों से जोडने के लिए और खेलाडियों को नसे से दूर रखने के लिए एक अकादमी भी खोल रखी है जब भी अमर्जित सिंग डूटी पर गाउं आता है तो वह सुबह शाम यूआंग और यूटियों को सारी रिक व्यायाम भी करवाता है और इस खेल में अकादमी में यूखों और यूटियों को निशल ट्रेनिंग भी देता है यहां तक कि उन्हें व्यायाम के पशात रेफ्रेस्टमेंट जैसी सुविधाएं भी स्वर्ण देता है कबड़ी खिलाडी अमर्जित सिंग फोजी की एक और खेल अकादमी फ्री चलती है और इस अकादमी से बहुत सारे ऐसे यूवा हैं जो यहां से तैयारी करके सेना खेल और अनेक सामाजिक कारियों में अपनी एहम भूमी का निवा रहे हैं जिससे केथल जिला के लोगों को अमर्जित सिंग फोजी पर गर्व है गाउं वाशियों से हमारी समवादाता ने जब बात की तो उन्होंने बताया कि अमर्जित सिंग फोजी गाउं में और गाउं के असपास के यूवाओं को नसे और गलत आदतों से दूर रखने के लिए स्वस्त और चरितर निर्मान के लिए भी कारिया कर रहा है ग्रामिनों ने इस पर उनकी भूरी भूरी प्रसंसा की लोगों ने कहा कि अमर्जित सिंग फोजी जब भी गाउं में वापस आएंगी उनको इंतजार है कि कब वे अपनी टीम को जिता करके वापस लोटे और हमारे पूरा गाउं उनका स्वागत के लिए बे सब्दी से इ इतना ही नहीं आज़ पास के ग्रामिनों ने भी बताया कि वे उन्हें सम्मानित करने के लिए बेताब हैं ग्रामिनों ने सरकार से मांग की है कि ऐसे जवाज सैनिक और खिलाडी तथा समाज से भी अमरजित सिंग को राज्टियावाड से नवाजा जाए ताकि अमरजित सिंग फोजी जैसे और उन्हें देख करके अन्य लोगों को शेक्षा और शेक मिले ताकि देश के साथ साथ ग्रामिनों ने बताया कि समाजिक बुराईयों पर लगातार काम करते हुए और लोगों को जागरूप करते हुए तथा कि लाड़ियों की याद में कपड़ी टूनेमेंट करवाना और अन्य कई चीज़ें करवाना उसकी सफलता का राज है इसके साथ साथ अमर्जीत सिंग से भी हमारे समवादाता ने दुर्भाश पे बात की थी जो भी हम आपको सुनाएंगे आप जेखनें पलपल की विशेश रही है बात यह से ना में कारे रहत हूं मेरा चेन इंडो इंटरनेशनल कवड़ी प्रीमेर लीग सीजन वन में हुआ है जो की 13 माई से 4 जून तक ये लीग चल रही है लीग में आठ टीम में बाग ले रही है जो की आठ टीमों के बीच लीग में 44 होंगे मेरे को मेरा अनुबव और मैं पिछले 10 साल से आर्मी में कारे रहत हूं और आर्मी टीम से कवड़ी खेलता हूं मेरे अनुबव और मेरे खेल को देखते हुए मेरे को पुने प्राइड टीम का कैप्टन बनाया गया है और हमारी टीम के अभी तक चार मैचों है हमने चारों मैचों में विजे हासल की है इस लिग में सेलेक्शन होने के कार्ण मेरे गाउं और पूरे इलाग के कैट्सल जीले में बहुत ही खुशी का मौल है जिसे मुझे गाउं में जाता हूँ तो युवाओं को ज्यादा से ज्यादा खेलों के लिए प्रेयर करता हूँ सुबह से हम खेल की प्रैक्टिस या सेना के लिए त्यारी पुलिस के लिए त्यारी सो से डेड़ सो बच्चे प्रैक्टिस करने के लिए आते हैं गाउं में नसे के खिलाब और समाजिक बुर्यों को दूर करने के लिए गाउं का नाम, जिले का नाम, देश का नाम, पूरे विशबस्तर पर करना चाहता हूं युवाओं को खिलाड़ियों को ज्यादा से ओरनी समाजिक बूरायों से दूर रखकर खैलों के तरफ जागरुग करना और ज्यादा से ज्यादा देश के लिए प्रदेश के लिए मैडल लेकर करना विस्थ तरफ रोसन करना यही मेरा हमे उदुष्या है